Good morning everyone, how are you? Good morning Vashu, Rakhi, Mukesh, Ruchi, Pragya, very good morning बच्चों। तो कैसे हैं सब बच्चे? Hope, hope everybody is fine. तो चलिए शुरुआत करते हैं अपने वर्क की। क्लियरली विजिबल है बच्चों आपको? क्या आपको क्लास विजिबल है? जी Ruchi, good morning, good morning. जी Ruchi, I am fine now, अब मैं अच्छा हूं। तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं अपने वर्क को। ओके ओके, मुझे बताएंगे आप लोग। तो सबसे पहले आज हम देखते हैं अपनी, अ, कोटेशन को देखते हैं। सबसे पहले एक अच्छी कोटेशन हमारे पास है। कोटेशन हमारे पास है कि nothing, nothing exist except atoms and empty space, everything else is opinion. तो ये थोड़ा सा फिलोसॉफिकल है हमारा, लेकिन इसको ध्यान में रखेंगे सब बच्चे और फिलोसॉफिकल के तौर से इसे पढ़ेंगे। तो बच्चों चलिए शुरुआत करते हैं अपने वर्क की। और आज का वर्ड है आपका एलिट्रेशन। एलिट्रेशन किसको डिफाइन करता है? तो यहां पे देखेंगे इस वर्ड को, alliteration. Alliteration may be defined as, तो क्या कहेंगे हम इसको? Literary genre, repeated consonants in a sentence, a repetition of a speech sound in a con-, uh, sequence of words, या फिर literary aptitude. Read class will be there. हाँ जी रूबी, इवनिंग में रीड क्लास होगी एट ओ क्लॉक, करियर will app पे। तो बच्चों क्या आंसर करेंगे हम क्वेश्चन नंबर वन का? एलिट्रेशन में हम क्या आंसर देंगे?
तो बच्चों आपने आंसर दिया है, क्या आप इसको देख पा रहे हैं? हाँ जी, बफरिंग इश्यू था लेकिन अब ठीक है। तो क्या आप इसको देख पा रहे हैं? क्वेश्चन नंबर वन का एलिट्रेशन का मीन्स अगर हम देखें तो सी बनेगा हमारा। आंसर क्या बनेगा बच्चों? It would be C, repetition of a speech sound in a sequence of words. No no no, alliteration, alliteration का मीन्स है बी बनेगा, repeated consonants in a sentence, repeated sentence in a, हाँ जी, तो आंसर हमारा बी होगा यहाँ पे, B. Buffering is there, okay. अब मुझे बताइए अब भी बफरिंग है बच्चों? देखो अगर हम बी और सी को देखें यहाँ पे बी और सी, तो बी और सी में सिर्फ इतना डिफरेंस है, repetition of a speech sound, यहाँ पे स्पीच साउंड दिया है लेकिन ऊपर सिर्फ दिया है repeated consonants in a sentence, repeated consonant नहीं बल्कि उसकी साउंड होता है, तो थोड़ा सा प्रॉब्लम है। तो इसमें से बी और सी दोनों में से आंसर मिलके बनेगा, है ना। यहाँ पे बस कितना होना चाहिए, कॉन्सोनेंट साउंड होनी चाहिए बच्चों, पकड़ पा रहे हैं आप? तो थोड़ी सी प्रॉब्लम है। अच्छा अभी भी अच्छे से नहीं चल रही है रुचि? क्या अब अच्छे से चल रही है? सब बच्चे मुझे बताएँ। Mohit, is it going on well now? जी बच्चों सेकंड का देखेंगे, क्वेश्चन नंबर टू का देखेंगे आप। Which of the following words means a letter hater of learning? तो आप हेटर ऑफ लर्निंग को क्या कहेंगे? तो हेटर को हम कहते हैं मीजोलॉजिस्ट। आंसर आपका ए बनेगा। कई बच्चों ने सही आंसर दे भी दिया है, मीजोलॉजिस्ट, क्योंकि लॉजी से रिलेटेड होगा। क्वेश्चन नंबर थ्री को देखते हैं। What is the meaning of the word demagogue? Demagogue हम किसे कहते हैं? एन अनप्रिंसिपल्ड पॉपुलर लीडर, या फिर हम कहते हैं a leader who changes political parties, a leader who is committed to the nation, या फिर नन ऑफ दीज। क्या आंसर देंगे आप लोग? तो डेमागोग बेसिकली डेमो का, डेमो का मीन्स किससे होता है? पीपल से, और गोग का मीन्स है उनको रिप्रेजेंट करने वाला, यानी कि a person who represent the people.
तो क्या आंसर बन जाएगा सब बच्चों का? थर्ड का, थर्ड का आंसर बनेगा आपका C, a leader who is committed to nation, एक ऐसा लीडर जो नेशन को कमिटेड हो। डन एवरीवन? थ्री का आंसर क्या सब बच्चे देख पा रहे हैं, दे पा रहे हैं? हाँ जी राखी, अब ठीक है, बिल्कुल सही बात है। अगला वर्ड देखेंगे फोर नंबर, मिनेग्री। सो मिनेग्री फिशी, इसका मीन्स क्या है? इज अ प्लेस। ये किसके लिए प्लेस होता है? फिश एंड वाटर के लिए, wild animals and birds, ammunitions या फिर invalids to enjoy good health. Question number three का आंसर, फोर का आंसर क्या देंगे? तो मिनेग्री जो प्लेस होता है, प्लेस या कहेंगे हम इसे केज कहेंगे, केज, केज फॉर बर्ड्स, है ना, बर्ड्स वगैरह जो होती है जो केज में रखी जाती है उसे हम कहते हैं। तो इसमें आएगा वाइल्ड एनिमल्स एंड बर्ड्स। अच्छा नीलम, आप इसमें एक बार एग्जिट होके इन हो जाएं तो ये चल जाएगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट को देखते हैं, टीटो टेलर। ये बच्चों वर्ड आपने कई बार पढ़ा है। टीटो टेलर कौन होता है? Teetotaler is one person who does not take any intoxicating drink, तो बी बनेगा, जो कोई भी इंटॉक्सिकेटिंग ड्रिंक नहीं लेता, यानी कि टीटू टेलर मैंने बताया था, टीटो टेलर के नाम से आप इसे याद कर सकते हैं फोर का। तो फाइव का आंसर हमारा क्या बनेगा यहाँ पे? बी बनेगा। Answer for five would be B. अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स को। टू मच ऑफिशियल फॉर्मेलिटी, अगर बहुत ज्यादा ऑफिशियल फॉर्मेलिटी किसी वर्क में हो तो हम उसे क्या, डिलेड फॉर्मेलिटी, ऑफिशियसनेस या फिर रेड टेपिज्म क्या कहते हैं? हाँ जी बिल्कुल सही है, फाइव का बी बन जाएगा बच्चों। तो सिक्स का हमारा क्या बनेगा? ऑफिशियल फॉर्मेलिटी अगर बहुत ज्यादा है तो वो क्या कहलाती है? तो it would be taken as red tapeism, बिल्कुल ठीक है, आंसर डी बनेगा आपका। रेड टेपिज्म का मीन्स होता है लाल फीता शाही, है ना, लाल फीता बांध के वो रख देते हैं और उसके बाद में उसमें देरी होती रहती है। बिल्कुल सही है, रेड टेपिज्म कहलाता है टू मच ऑफिशियल फॉर्मेलिटी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, a speech made without preparation, एक ऐसा स्पीच जो बिना प्रिपरेशन के बनाया गया हो, क्या प्रिपेयर्ड कहेंगे, एक्सटेम्पोर कहेंगे, डिबेट कहेंगे या फिर इलोक्यूशन कहेंगे? क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर हम क्या बनाएंगे बताएं सब लोग।
जी रेड टेपिज्म बन गया सभी, बिल्कुल सही है। लेकिन हमारे क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर क्या बनेगा? इसको एक्सटेम्पोर कहेंगे, तो इट वुड बी एक्सटेम्पोर। ठीक है जी, एक्सटेम्पोर वुड बी देयर। और इसी को हम कहते हैं इम्प्रॉम्प्टू, इनप्रॉम्प्टू। अगला question, the young one of the cat is, cat के बच्चे को हम क्या कहते हैं? पपी, काफ, किड या फिर किटन? बिल्कुल सही है, एक्सटेम्पोर कहेंगे बच्चों, बिल्कुल करेक्ट जा रही है बात। तो बिल्कुल सही आंसर है ये किटन बनेगा, it would be the kitten, the young one of the cat is the kitten. Ministers के स्पीच तो उनके प्रिपेयर्ड होते हैं, लेकिन कुछ लोग होते हैं जो एक्सटेम्पोर करते हैं। अगले क्वेश्चन को देखते हैं, nine number, a person who hates the institution of marriage is called. Marriage के इंस्टीट्यूशन को हे-, अ, एक तरह से हेट करता है बच्चों, हम इसे नाम देते हैं मीजोगेमिस्ट। मैंने आपको बताया था गेम, ये जो गेम होता है जी ए एम ई, गेमोस, इसका मीन शादी से होता है। A cure for all disease, इसको हम आपने कल भी किया था ये वर्ड, पेनिशिया, पेन का मीन्स है ऑल, शिया का मीन्स है रेमेडी, रेमेडी फॉर ऑल। तो टेन नंबर का हम आंसर ए बनाएँगे। करेक्ट एवरीवन? कमेंट बहुत लेट जा रहे हैं, बिल्कुल सही बात है सभी। आज, आज ऐसा पता नहीं ऐसा कैसे क्यों हो रहा है, comments have been very late. अगले क्वेश्चन पे आते हैं, eleven number, what is meaning of incongruous. तो बच्चों इनकॉन्ग्रुअस का मीन्स होता है एब्जर्ड, जो मतलब किसी को फिट ना करे, एब्जर्ड हो जाएगा, जबकि कॉन्ग्रुअस हो जाएगा तो उसको अप्रोप्रिएट हम कहेंगे। तो इलेवन का आंसर हमारा सी बनेगा। इसी तरह से ट्वेल्व को देखेंगे, डोसाइल। डोसाइल का मीन्स होता है बहुत ज्यादा सीधा, जेंटल जिसे हम कहते हैं, जेंटल। डोसाइल का मीन्स है जेंटल पर्सन। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का हमारा सी बनेगा। हम आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन, एनिग्मेटिक। तो एनिग्मेटिक का मीन्स होता है पजलिंग, बी। तो एनिग्मेटिक क्या होता है? पजलिंग होता है। फोर्टीन नंबर को देखेंगे, elegant, synonym of the elegant. तो बच्चों ये क्या बनता है हमारा? ग्रेसफुल। एलिगेंट का मीन्स होता है ग्रेसफुल, ग्रेस से भरा हुआ, एलिगेंट जो मतलब देखने में भी अट्रैक्टिव हो, जबरदस्त हो, हमें अट्रैक्टिव लगे।
तो क्वेश्चन नंबर 14 का आंसर हमारा ग्रेसफुल होगा। Meaning of the liaison, liaison का मीन्स क्या बनेगा? इसका मीन्स होता है इंटीमेसी। बहुत क्लोज जब होता है, क्लोजनेस जब होती है तो वो लिएजन कहलाती है, लिएजन। जबकि सॉलिसिटेड का मीन्स होता है बच्चों एडवाइस रिक्वेस्टेड। अगर हम किससे एडवाइस रिक्वेस्ट करते हैं तो वो होता है सॉलिसिटेड। जैसे राष्ट्रपति, राष्ट्रपति से काउंसिल ऑफ मिनिस्टर सॉलिसिट करती है, है ना, सुप्रीम कोर्ट करता है तो कोर्ट राष्ट्रपति से सलाह लेता है या राष्ट्रपति कोर्ट से सलाह लेता है, सॉलिसिटेड होती है। तो 16 का आंसर हमारा ए बनेगा। पकड़ पा रहे हैं सब बच्चे? 17 को देखेंगे टिमोरस। टिमोरस का अगर आप मीन्स देखेंगे टिमिड बनेगा, टिमिड। टिमोरस मीन्स टिमिड, कायर। जबकि इंडिजेंट का मीन्स आपका बनेगा, इंडिजेंट का मीन्स होता है पुअर। ये भी कई बार पूछा गया वर्ड है, पुअर। 19 डिस्पोजिशन। आपको डिस्पोजिशन को देखना है कि इसका मीन्स क्या बनता है। तो डिस्पोजिशन का मीन्स होता है वंस नेचर ऑफ टेम्पर, किसी का टेम्पर जैसा होता है वही उसका डिस्पोजिशन कहलाता है, झुकाव कहलाता है कि वो किस तरफ झुकता है, अच्छे व्यवहार की तरफ, बुरे व्यवहार की तरफ, अच्छी संगत की तरफ, बुरी संगत की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर 19 का आंसर आप सी देंगे। जबकि 20 को देखेंगे पर्टिनेंट। पर्टिनेंट जो वर्ड है इसका मीन्स होता है रेलिवेंस। पर्टिनेंट का मीन्स है रेलिवेंस, किसी चीज की रेलिवेंस, इंपॉर्टेंस होना, वो कितना इंपॉर्टेंट है। हाँ जी, 19 का सी बनाएँगे, बिल्कुल सही है नीलम। और 20 का हमारा बी बन जाएगा। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 21, ये आपको इडियम्स फ्रेजेस में देखना है। Be all and end all, be and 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 all का मीन्स बनता है the whole and soul. The whole and soul का मतलब है जो सबसे ऊपर हो वही be all and end all होता है। हाँ जी रुचि, मैसेज आ रहे हैं, बिल्कुल आ रहे हैं आपके मैसेज। 22 में आप देखेंगे योमन सर्विस। अगर आप योमन सर्विस की बात करेंगे इसका मीन्स होता है एक्सीलेंट सर्विस, क्योंकि योमन हमेशा एक्सीलेंट सर्विस देता है। तो 22 का हमारा डी आंसर बनेगा। जी बिल्कुल बच्चों, पकड़ पा रहे हैं सब लोग।
23 with a high hand, 23 का मीन्स है विद अ हाई हैंड, इसका मीन्स होता है डिक्टेटोरियल वे में। अगर कोई हाई हैंड करके ऐसे करता है तो समझ जाओ बच्चों वो डिक्टेटोरियल है। तो 23 का आंसर हमारा बी बनेगा यहाँ पे। जबकि हैंड इन हैंड, आप सोचो हैंड इन हैंड किसके चलते हो आप, हाथ में हाथ डाल के किसके साथ घूमते हो, जो क्या होता है आपका काफी पास वाला, क्लोज टुगेदर, तो इसे हम कहते हैं क्लोज टुगेदर, साथ में चलने वाला। जी 23 का। 25 का देखेंगे to tread on someone's toes, to tread on someone's toes, किसी के टोज की तरफ उस देख के उसे बेइज्जत करना, इसका मीन्स होता है अपसेट समवन, अपसेट समवन, किसी को अपसेट करना, राइट बच्चों। तो 25 का हमारा क्या बन जाएगा, इट वुड बी सी। जबकि बैड ब्लड को देखो, मैंने दो बताए थे आपको, ब्लू ब्लड जब हम कहते हैं तो एक इन्फ्लुएंशियल पर्सन होता है, इसका मीन्स है एरिस्टोक्रेट, एरिस्टोक्रेट। लेकिन जब बैड ब्लड कहते हैं तो बुरा खून हम उस पर्सन को कहते कहते इसका तो खून ही खराब है, जिससे हमारी अनफ्रेंडलीनेस हो जाती है, दुश्मनी होती है, इसका मीन्स है दुश्मनी। तो अगर किसी से दुश्मनी हो जाती है हम कहते हैं इसका तो खून ही खराब था, बैड ब्लड था। सो 26 का आप आंसर बी बनाएंगे यहां पे। अब देखो बच्चों हश मनी, हश मनी का मीन सीधा होता है ब्राइब से, यानी कि the bribe paid to keep some matter secret, किसी मैटर को सीक्रेट रखने के लिए जो ब्राइब पे की जाती है वो हमारा हश मनी कहलाती है। जब हम एक फ्लाइंग विजिट किसी को देते हैं इसका मीन्स है हम उसे शॉर्ट विजिट प्रोवाइड कर रहे हैं। जब हम किसी को फ्लाइंग विजिट देते हैं इसका मीन्स हम उसे शॉर्ट विजिट प्रोवाइड कर रहे हैं। और बच्चों ब्रेन वेव का मीन्स यहां पे होता है, ब्रेन वेव का मीन्स होता है यहां पे सडन इंस्पिरेशन, एक ब्रेन में वेव आना, सडन इंस्पिरेशन हमें कहीं से मिलना। जबकि टू मीट वंस वाटरलू, किसी की वाटरलू से मिलना, इसको हम क्या कहते हैं, to meet one's final defeat. ये बच्चों ध्यान से रखें, टू मीट वंस वाटरलू का मीन्स है, यहां पे बीच में आप करेक्शन देंगे, वंस वाटरलू। तो वाटरलू में अगर देखेंगे तो नेपोलियन कहीं नहीं जिंदगी में हारा, लेकिन यहां पे हार गया था, है ना, कहां पे, वाटरलू में। तो ये प्लेस उसके लिए जाना जाता है डिफीट के लिए, to meet one's final defeat. बच्चों ये वर्ड्स हमारे कंप्लीट हो जाते हैं, आप पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं Telegram चैनल से, है ना, डिस्क्रिप्शन में आपको दिया गया है सब कुछ। बाकी लेट कमेंट्स आ रहे थे, मैं समझ गया बिल्कुल, लेकिन लगभग पूरे हो गए हैं। कुछ बच्चे आगे चल रहे हैं, कुछ इसमें पीछे चल रहे हैं। हाँ जी, इंटरनेट की कुछ गड़बड़ है क्योंकि बारिश बहुत ज्यादा है, रात भी बारिश काफी थी।
तो ठीक है बच्चों, लाइक जरूर करेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे, शेयर भी करेंगे और बच्चों सब्सक्राइब भी करेंगे। तो चलिए मिलते हैं 9 ए एम आपकी क्लास है बच्चों करियर विल ऐप पे, जो बच्चे हैं उनका रिवीजन है, और बाकी इवनिंग में उन सब बच्चों की जो जो यूपी टेट वाले हैं, यूपी टेट वाले बच्चों की और रीट वाले बच्चों की स्पेशली पेडागोजी की क्लास होगी 8 पी एम से करियर विल ऐप पे। डन बच्चों, तो ये आपको शाम वाली बात ध्यान रखनी है और मॉर्निंग में अभी नाइन ओ क्लॉक आपकी क्लास होगी D S S B T G T English वाली। जी बच्चों, thank you so much, have a great time. अच्छा अच्छा ठीक है मुकेश, ऑल राइट, डन।